हेलो दोस्तो सागत है आपके अपने चैन्नेल ग्रीन चैलेंजर्स में आज इस वीडियो में डिसकस करने बाले हैं सेमिनिस कॉम्पानी का मिलिमों ट्रिपल ओन के बारे में आज की वीडियो दोस्तो कॉल्टिवेशन सीजन से लेके प्राइस रिंज तक का पूरी डिटल में वीडियो होने बाली है दोस्तो इसलिए वीडियो को सुरू से अंज तक दिखिएगा अगर दोस्तो आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिजेगा दोस्तो और उसके साथ साथ बैल आइकन को भी प्रेस कर दिजेगा ता कि हमारी लेटेस वीडियो का नोटिपिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए चलिए दोस्तो आज की वीडियो शुरू करते हैं सेमिनिस कमपानी का मिलिमॉम ट्रिपल वान यह एक हाइबरेट पत्ता कोबी की वैराइटी है दोस्तो अगर आप इस साल पत्ता कोबी की खेती करना चाहते हैं या फिर पत्ता कोबी की खेती करते हैं तो सेमिनिस कमपानी का मिलिमॉम ट्रिपल वान आपके लिए बेस्ट आप्सन हो सकता है चलिए दोस्तो सबसे पहले बात करते हैं इस वेराइटी की पत्ता को भी की खेती कौन-कौन सी सीजन में हो सकती है इस वेराइटी की पत्ता को भी खरीब सीजन और रवी सीजन में खेती आप कर सकते हैं दोस्तो वो भी रेकमेंडिय स्टेट के अनुसार दूसरे नमबर पे बात करते हैं दोस्तों इस वाराइटी की पत्ता को भी कौन-कौन सी स्टेट में खेती की जा सकती है जैसे की चतिसगौल, राजस्थान, मुध्यप्रदेश्ट, वेस्ट बेंगल, ओडिसा और गुजुराट में इस वाराइटी की पत्ता को भी खरी सीजन यानी जून महिने से अक्टोबर महिने के अंदर अंदर खेती कर सकते हैं दोस्तों और रभी सीजन में यानी अक्टोबर महिने से मार्च महिने के अंदर अंदर चोतिसगड, बिहार, वेस्ट बेंगल, जार्गण, ओडिस्टा, मुध्यप्रोदेश इन सभी स्टेट में इस भराइटी की पत्दा कोभी की खेती आप कर सकते हैं दोस्तों तीसरे नमर पर बात करते हैं दोस्तों इसकी नसरी के बारे में जैसे की दोस्तों इस भराइटी की पत्दा को भी खरीब सीजन और रभी सीजन दोनों सीजन में खेती की जा सकती है ठीक उसी तरह जून महिने से जानुआरी महिने के अंदर अंदर किसी भी महिने में इसकी नसरी तेयार कर सकते हैं दोस्तों और प्लांटेशन आराम से कर सकते हैं वो भी रेकमेंडेश टेट के अनुसार चौते नमः पर बात करते हैं दोस्तों इसकी क्रॉप साइकिल के बारे में इस वराइटी के पत्दा को भी प्लांटेशन के बाद लगभग पाचास से साट दिन के अंदर ननर इसकी हर्वेस्टिंग सुरू हो सकती है दोस्तों या फिर इसे आप हर्वेस्टिंग कर सकते हैं पाचबे नमबर पे बात करते हैं दोस्तो इसकी production के बारे में इस variety के पत्ता को भी दोस्तो दिखने में green होता है दोस्तो और एक पत्ता को भी की बज़ा अलग भग 800 ग्राम से 1.5 किलो तक का हो सकता है अगर आप अच्छी तरीके से खेती करते हैं तो चटे नमबर पे बात करते हैं दोस्तो इसकी price के बारे में इस variety की 10 ग्राम packet 211 रूपीज प्रिंट रेट दिया गया है दोस्तो जबकि 180 रूपीज में मैंने one packet खरीदा था हो सकता है कि दोस्तो आपके area में price थोड़ा ज़्यादा या फिर कौम किमत पर भी आपको मिल सकता है लाइक शेयर और कमेंट किजिए और इस चैनल को सपोर्ट किजिए दोस्तो वीडियो दखने के लिए असेस असे धन्याबाद